वृंदावन के परमानंद जी महाराज को पूरी दुनिया जानती है, लेकिन क्या आप उनके शिष्यों के बारे में जानते हैं जो उनके आसपास दिखाई देते हैं? ये शिष्य परमानंद जी महाराज के साथ 24 घंटे रहते हैं। तो आइए जानते हैं आज उनके शिष्यों के बारे में। आपने अक्सर देखा होगा कि परमानंद जी महाराज के आसपास कुछ साधु रहते हैं। ये साधु और कोई नहीं बल्कि ये professor, army, doctor, engineer, CA थे, जो बड़ी से बड़ी कंपनियों में नौकरी छोड़कर साधु बने हैं। लाखों की सैलरी छोड़कर अब वे साधु बन चुके हैं और राधा रानी की सेवा में परमानंद जी महाराज के पास रहते हैं। ये शिष्य साधु बनने से पहले क्या करते थे ये भी जान लीजिए। महाराज जी के शिष्यों के बारे में जानने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आइए जानते हैं उनके मुख्य शिष्यों में से हैं सबसे पहले नवनागरी बाबा जी, जो महाराज जी के साथ आश्रम से लेकर सत्संगों में भी दिखाई देते हैं। मूल रूप से पठानकोट पंजाब के निवासी नवनागरी बाबा पहले आर्मी में नौकरी किया करते थे। साथ ही उनके पिताजी भी आर्मी में अफसर थे, लेकिन 2017 में महाराज जी के प्रवचनों से प्रेरित होकर नौकरी छोड़ सन्यासी का वेश धारण कर लिया। अब महाराज जी की सेवा में ही रहते हैं। उसके बाद आते हैं महामधुरी बाबा जी। इन्हें भी आपने महाराज जी के साथ वीडियो में प्रांतीय दर्शन और अन्य कई जगहों पर देखा होगा। मूल रूप से पीलीभीत के निवासी पहले असिस्टेंट प्रोफेसर की नौकरी किया करते थे। महाराज जी से सबसे पहले इनकी मुलाकात उनके भाई ने करवाई थी। जब वे अपने भाई के घर वृंदावन आए तो महाराज जी का ऐसा आशीर्वाद प्राप्त हुआ कि प्रोफेसर की नौकरी छोड़ उन्होंने साधु वेश धारण किया और अब वृंदावन में ही महाराज जी के साथ ही रहते हैं। अलबेली शरण बाबा जी दिल्ली के रहने वाले हैं। अलबेली शरण बाबा जी एक समय CA की नौकरी करते थे, लेकिन महाराज जी के शरण में आते ही उन्होंने संसारिक जीवन त्याग दिया और राधा जी के भक्त बन गए। श्याम सुखदानी बाबा पूर्व इंजीनियर। श्याम सुखदानी बाबा सोनीपत हरियाणा के रहने वाले थे। उनके पिताजी दिल्ली में ही रहते थे और वे दिल्ली में ही पढ़ाई करने के बाद इंजीनियरिंग की और वे बेंगलोर और गुड़गांव में उन्होंने वहां पर जॉब भी की। श्याम सुखदानी बाबा ने जब परमानंद जी महाराज के वीडियोस देखे तो उनके दर्शन के लिए वृंदावन आए और हित धाम में उनके दर्शन किए। इसके बाद उन्होंने अपना जीवन गुरु सेवा में लगाने का फैसला किया। आनंद प्रसाद बाबा पूर्व बिजनेसमैन। आनंद प्रसाद बाबा दिल्ली के रहने वाले हैं और उनका खुद का फुटवियर्स का बिजनेस था। वही महीने में करीब एक दो बार वृंदावन आते थे। 2018 में उन्होंने पहली बार परमानंद जी महाराज की वाणी सुनी थी। जैसे जैसे वे उनके प्रवचन सुनने लगे उन्होंने गुरु सेवा का रास्ता चुना और वृंदावन आ गए। वृंदावन वाले परमानंद जी महाराज के प्रवचन और उनके सानिध्य का असर ऐसा ही है कि यहाँ आकर हर किसी का दुख और दर्द दूर हो जाता है। महाराज के एक दर्शन के लिए लोग आधी रात से ही वृंदावन की सड़कों पर उतर आते हैं। अपने शिष्यों के साथ परमानंद जी महाराज रोज ही वृंदावन की पैदल परिक्रमा भी करते हैं और उसके बाद ईश्वर के भक्तों को सही राह के लिए प्रवचन भी करते हैं। क्या आपको पता है कि महाराज के आसपास नजर आने वाले ये शिष्य भी कभी भक्त बनकर उनके दर्शन को आए थे और ये भक्त बाबा के इतने मुरीद हुए कि किसी ने अपने CA तो किसी ने अपने इंजीनियरिंग की लाखों का पैकेज भी छोड़ दिया और बाबा के शिष्य बनकर आध्यात्म की राह पर चल पड़े।
और।
आज इस वीडियो में हमने ऐसे ही बाबा जी के शिष्यों के बारे में आपको जानकारी दी है। अगर वीडियो अच्छा लगे है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। धन्यवाद।